Subscribe to my channel.
And hit the bell icon so you never miss any.
Hello student, biology online classes में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं अपने चैनल के माध्यम से यूपी बोर्ड में सम्मिलित होने वाले हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट के विद्यार्थियों को हिंदी विषय के कुछ महत्वपूर्ण टिप्स की जानकारी दे रहा हूँ। इनको ध्यान में रखकर यदि आप तैयारी करते हैं तो हिंदी विषय में अधिक से अधिक नंबर प्राप्त कर सकते हैं। तो यह है टिप्स। अच्छे नंबर पाने की विशेषता है सुंदर और वर्तनी दोष मुक्त लेखन। दूसरा है हिंदी पद्य एवं गद्य साहित्य के अंतर्गत भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, आदिकाल एवं भक्तिकाल के लेखकों का समय व उनकी रचनाएँ ध्यानपूर्वक तैयार करें। गद्य एवं काव्य के अंतर्गत प्रारंभ के पाँच लेखकों व पाँच कवियों का जीवन परिचय अवश्य याद करें। आदर्श तैयारी के लिए पिछले पाँच साल का अनसॉल्व प्रश्न पत्र अवश्य हल कर लें। इसके अतिरिक्त रस, छंद, समास, रूप, धातु, विग्रह वगैरह तैयार करने के लिए किताब के पीछे उदाहरणों को ठीक से प्रैक्टिस कर तैयार करें। निबंध की तैयारी ठीक ढंग से तैयार करें। इसमें वर्तमान खबरों की पूरी जानकारी रखें, जैसे अटल बिहारी वाजपेयी एक भारतीय लीडर, महान वैज्ञानिक डॉक्टर अबुल कलाम आजाद। तो इस प्रकार स्वच्छ भारत मिशन, तो ये कुछ जो रिसेंट टॉपिक्स हैं इस पर अवश्य ही आप निबंध तैयार करें। कम से कम पाँच श्लोक हाई स्कूल के विद्यार्थी अवश्य याद करें और प्रश्न पत्र में जिस श्लोक का अर्थ पूछा जाए उसे कदापि न लिखें। खंड काव्य के प्रश्न अपनी भाषा में लिखें, उनका जवाब किताबी अंदाज में न देकर अपने सही ढंग से अपनी भाषा में उसका उल्लेख करें। संस्कृत में हलंत और विसर्ग की अनदेखी न करें। हलंत और विसर्ग न लगाने से अंक कट जाते हैं। काव्य रचना की व्याख्या करने के पश्चात काव्यगत सौंदर्य व भाव साम्य अवश्य लिखें। शब्द रूपों में तृतीय, पंचमी, षष्ठी विभक्ति के रूप तथा धातु रूपों में लट व लृट लकार के रूप अवश्य याद रखें। काव्य में बिहारी, सूर, तुलसीदास, गद्य में मित्रता, ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से, भारतीय संस्कृत व क्या लिखूं से ज़्यादा व्याख्याएँ अवश्य तैयार कर लें, मुख्य रूप से जो हाई स्कूल के छात्र हैं। आदर्श लेखन के लिए दोनों ओर हाशियाँ छोड़ें तथा उत्तर समाप्त होने पर पूर्ण विराम अवश्य लगाएँ। व्याकरण की दृष्टि से चूँकि रस, छंद, अलंकार, संधि, समास आदि पाठ्यक्रम में दो दो ही निर्धारित हैं हाई स्कूल में, जबकि इंटर में कई कोर्स में रखे गए हैं, इनको अवश्य आप देख लें। अगर हाई स्कूल में चूँकि केवल दो हैं, दो अगर आप तैयार करते हैं, एक आपको अवश्य लिखने को मिल जाएगा। वह इंटर के विद्यार्थियों को रस, छंद, अलंकार, इसमें अगर वो दो भी तैयार करते हैं, वैसे मैं चाहूँगा कि तीन आप तैयार करें, तीन में एक आपको अवश्य लिखने को बोर्ड परीक्षा में मिल जाएगा। भाषा की शुद्धता, विराम, चिन्हों का यथास्थान प्रयोग तथा सामग्री का अनुच्छेदों में विभाजन का अवश्य ध्यान रखें। उत्तर लिखने में आवश्यक गति बनाए रखें, जिससे निर्धारित समय में संपूर्ण प्रश्न पत्र हल किया जा सके। व्याकरण के अंतर्गत संधि, समास, प्रत्यय, उपसर्ग, पर्यायवाची और विलोम शब्द प्रतिदिन स्मरण करते रहें। ये ऐसे प्रश्न होते हैं जो आपको पूरे के पूरे मार्क्स गणित की तरह दिलाने में सहायक होते हैं। मैं हाई स्कूल के विद्यार्थियों को बताना चाहूँगा कि हाई स्कूल के 70 नंबर के प्रश्न पत्र में 19 नंबर का व्याकरण होगा। अगर आप थोड़ा परिश्रम करते हैं तो ये 19 नंबर पूरे के पूरे आपको अवश्य प्राप्त होंगे। धन्यवाद।